नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel kalamstudy में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम चर्चा करने जा रहे हैं, हाल ही में दोस्तों SSC 10+2 का एग्जाम चल रहा है और 1 जुलाई से एग्जाम शुरू हुआ है, तो उसकी सेकंड पारी के जो प्रश्न है वो इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। दोस्तों फर्स्ट पारी के प्रश्न यदि आपने अभी तक नहीं देखे हैं तो उसका वीडियो का लिंक दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या हमारे चैनल पर जाकर आप फर्स्ट पारी का जो 1 जुलाई को पेपर हुआ था उसके सामान्य ज्ञान के और सामान्य विज्ञान के प्रश्न भी आप देख सकते हैं, जिससे आपकी तैयारी इंप्रूव हो सके। ये प्रश्न दोस्तों हमें जो भेजे हैं वो जो विद्यार्थी एग्जाम देकर आ रहे हैं उन्होंने भेजे हैं। यदि आप भी एग्जाम देकर आए हैं और क्वेश्चन पेपर हमें भेजना चाहते हैं तो आप हमें भेज सकते हैं। हमारा WhatsApp नंबर दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन में लिख दिया है, वहाँ पर लिखा हुआ है। यदि वहाँ पर नहीं देख रहे हैं आप तो मैं आपको नोट करवा दे रहा हूँ, तो यहाँ से आप हमें व्हाट्सएप पर भेज सकते हैं प्रश्न, जैसे बाकी बच्चे भेज रहे हैं। तो WhatsApp नंबर नोट कर लीजिए दोस्तों। WhatsApp नंबर है 8000 8 के बाद में 3 बार 0 है, उसके बाद है 738546। तो ये दोस्तों हमारा WhatsApp नंबर है। इस WhatsApp नंबर पर आप हमें kalamstudy या SSC का सेकंड जिस पारी का पेपर वो लिखकर आप हमें व्हाट्सएप पे कर सकते हैं। तो नंबर एक बार फिर मैं रिपीट कर रहा हूँ, 8000738546। तो इस WhatsApp नंबर पर आप हमें पेपर सेंड कर सकते हैं। तो ये पेपर भी हमें बच्चों ने भेजे हैं, तो उनका बहुत बहुत धन्यवाद। अब देखते हैं क्वेश्चन। ये क्रम दोस्तों हमने अपने हिसाब से लगाए हैं, क्वेश्चनों का क्रम अलग अलग था, क्वेश्चन भी अलग अलग बच्चों ने हमें भेजे हैं। तो क्वेश्चन देख लीजिए, वर्तमान रेलवे मंत्री कौन है? तो वह है दोस्तों पीयूष गोयल, ये हमारे वर्तमान रेलवे मंत्री हैं। इसके अलावा दोस्तों रेलवे मंत्री के बारे में क्वेश्चन पूछा गया है, तो रेलवे मंत्रियों के बारे में हमने पूरी लिस्ट का एक वीडियो बनाकर डाल रखा है, तो उसका लिंक आपको मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा या ऊपर आई बटन में दे दूंगा, तो वहाँ पर उसको आप जरूर देखना, जिससे आपका एक क्वेश्चन तो सही हो सके। नेक्स्ट है, प्रथम लोकपाल कौन थे? तो प्रथम लोकपाल थे दोस्तों पिनाकी चंद्र घोष हैं। ये सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जो न्यायाधीश थे जिन्हें प्रथम लोकपाल बनाया गया था, पिनाकी चंद्र घोष उनका नाम था। अगला जो प्रश्न है वह है गंगा की लंबाई कितनी है? तो गंगा नदी की लंबाई के बारे में क्वेश्चन आया है, तो ये दोस्तों 2525 किलोमीटर गंगा की लंबाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकपाल का कार्यकाल कितना होता है? तो लोकपाल का कार्यकाल दोस्तों 5 वर्ष का होता है, तो 5 वर्ष का लोकपाल का कार्यकाल होता है। अगला जो क्वेश्चन आया था वह था तीसरी पानीपत की लड़ाई कब लड़ी गई? तो तीसरी पानीपत की लड़ाई 1761 में लड़ी गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कबड्डी में कितने प्लेयर होते हैं? तो कबड्डी में दोस्तों 7 प्लेयर होते हैं। अगला प्रश्न है, गोवा के मुख्यमंत्री कौन है? तो गोवा के वर्तमान जो मुख्यमंत्री हैं प्रमोद सावंत हैं। इससे पहले मनोहर पारिकर थे जिनका देहांत हो गया था, इसके बाद में प्रमोद सावंत को मुख्यमंत्री बनाया गया था। ये भारतीय जनता पार्टी से हैं। नेक्स्ट है, वर्तमान मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो वर्तमान मुख्य न्यायाधीश हैं दोस्तों रंजन गोगोई वर्तमान मुख्य न्यायाधीश हैं। दोस्तों हमारा वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें, इससे हमारा मोटिवेशन बढ़ता है, तो हम लगातार आपके लिए वीडियो लेकर आते रहते हैं। तो वीडियो को सभी दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुपों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कर दें। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसे ही वीडियो लगातार पाने के लिए नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो उसके पास जो बेल आइकॉन घंटे का सा बना हुआ है उस घंटे के निशान को जरूर दबा दें, जिससे हमारे आगे आने वाले सभी जो SSC के पारी के पेपर होंगे वो सभी आप तक पहुंचते रहें, तो आपकी तैयारी बेहतर हो सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, गूगल के वर्तमान सीईओ कौन है? तो गूगल के वर्तमान सीईओ हैं सुंदर पिचाई। ये वर्तमान सीईओ हैं, ये भारतीय मूल के हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वह है मैन बुकर इंटरनेशनल अवार्ड हाल ही में किसने जीता है? तो किसने जीता है? ये मार्लियन बूथ और जोका अले हरती ने जीता है। किसके लिए? ये इनकी एक क्रिस्टियल बॉडीज एक पुस्तक है, इस पुस्तक के लिए इन्हें मैन बुकर इंटरनेशनल अवार्ड दिया गया है। तो इन दोनों को यह अवार्ड दिया गया है। अगला जो प्रश्न है वह है दोस्तों, वर्ल्ड बैंक के सीईओ कौन है? तो वर्ल्ड बैंक के सीईओ सीईओ हैं वर्तमान Kristalina Georgieva. Kristalina Georgieva World Bank के सीईओ हैं। दोस्तों वर्ल्ड बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है, आप हमें नीचे कमेंट करके बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो ये जिनेवा स्विट्जरलैंड देश है, जिनेवा राजधानी स्विट्जरलैंड की, स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय स्थित है। तो डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ पर है? जिनेवा स्विट्जरलैंड। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था वह था तुर्की के राष्ट्रपति कौन है? तो तुर्की के राष्ट्रपति हैं दोस्तों रिचेप तय्यिप एर्दोगन तुर्की के वर्तमान राष्ट्रपति हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 1920 में कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ पर हुआ था? तो 1920 में जो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था वह दोस्तों नागपुर में हुआ था। तो उस समय वहाँ पर अध्यक्ष किसे चुना गया था? तो अध्यक्ष चुना गया था श्री विजया राघवाचार्य को कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया था। अगला जो क्वेश्चन देखते हैं तो ये है दिल्ली के मुख्यमंत्री को शपथ कौन दिलाता है? तो दिल्ली के मुख्यमंत्री को शपथ दोस्तों वहाँ का जो उपराज्यपाल होता है वह शपथ दिलाता है। दिल्ली केंद्र शासित प्रदेश है इसलिए वहाँ पर राज्यपाल न होकर उपराज्यपाल होता है। तो दिल्ली के वर्तमान में मुख्यमंत्री कौन है तथा उपराज्यपाल कौन है ये आप हमें नीचे कमेंट करके बताइए। देखें आपकी तैयारी कितनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, श्रीलंका में गृह युद्ध कब समाप्त हुआ था? तो श्रीलंका में गृह युद्ध है ये 18 मई 2009 को समाप्त हो गया था। नेक्स्ट है, भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो गोवा है भारत का सबसे छोटा राज्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोवियत यूनियन का विघटन कब हुआ है? तो ये दोस्तों 25 दिसंबर तो उन्नीस सौ इक्यानवे को सोवियत यूनियन का विघटन हुआ है। कब हुआ है? 25 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे को। नेक्स्ट है, सबसे लंबी हड्डी कौन सी है? तो सबसे लंबी हड्डी है यह है फीमर। तो दोस्तों सबसे छोटी हड्डी का नाम बताइए आप, नीचे कमेंट करके जल्दी बताइए सबसे छोटी हड्डी का क्या नाम है। अगला क्वेश्चन है, जीएसटी का फुल फॉर्म क्या है? तो जीएसटी का फुल फॉर्म है गुड्स एंड सर्विस टैक्स, ये जीएसटी का फुल फॉर्म है। दोस्तों यदि आप पेपर देखकर आ रहे हैं तो आप हमारे WhatsApp नंबर पर हमें पेपर जरूर व्हाट्सएप कर दें, जिससे बाकी लोगों तक पेपर पहुंच पाए। नेक्स्ट है, भारत की विश्व इकोनॉमी में क्या रैंक है? तो भारत की विश्व इकोनॉमी में छठी रैंक है। अगला प्रश्न है, इंडिया 2020 के लेखक कौन है? तो ये पुस्तक है इंडिया 2020, ये बहुत ही चर्चित पुस्तक है, इसके लेखक भी बहुत चर्चित हैं। तो उनका नाम है दोस्तों भारत के पूर्व राष्ट्रपति महान एपीजे अब्दुल कलाम। एपीजे अब्दुल कलाम का पूरा नाम दोस्तों बहुत बार हमने डिस्कस भी किया होगा, तो पूरा नाम क्या है वो आप हमें नीचे कमेंट करके बताइए। देखें आपका करंट कितना, जीके कितना इंप्रूव है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पत्तियों का हरा रंग किस कारण होता है? तो ये साइंस का क्वेश्चन आ गया अभी। पत्तियों का हरा रंग किसके कारण होता है? तो ये क्लोरोफिल की उपस्थिति के कारण पत्तियों का रंग हरा होता है। अगला प्रश्न है, शांति का प्रतीक है। तो शांति का प्रतीक दोस्तों कौन सा रंग है? तो शांति का प्रतीक ऑप्शन दिए हुए थे हरा, सफेद, लाल, पीला, तो उसमें से सफेद रंग है, यह शांति का प्रतीक है। तो इसका जो संकेतक है वह कबूतर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, पानीपत का तीसरा युद्ध कब हुआ था? ये ऊपर भी मैंने क्वेश्चन आया है, अब देख लीजिए दोबारा रिपीट हो गया है। पानीपत का तीसरा युद्ध कब हुआ दोस्तों? तो ये 17 जनवरी 1761 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो पानीपत का युद्ध दोस्तों किन किन के बीच हुआ है, ये आप हमें नीचे कमेंट करके बताइए। अगला प्रश्न है, रियो ओलंपिक में भारत का प्रथम सिल्वर पदक किसने जीता? तो रियो ओलंपिक में भारत का जो पहला सिल्वर पदक है वह टेनिस स्टार पीवी सिंधु ने ये पदक जीता है। तो पीवी सिंधु के गुरु का क्या नाम है वो आप हमें बताइए। नेक्स्ट है, नमक का रासायनिक नाम क्या है? तो सोडियम क्लोराइड NaCl, ये केमिस्ट्री से आ गया। रासायनिक नाम क्या है? NaCl, sodium chloride इसका रासायनिक नाम हो गया। नेक्स्ट है दोस्तों, फीफा 2018 के विजेता कौन रहे हैं? तो जो फुटबॉल वर्ल्ड कप होता है, फीफा होता है, उसका 2018 का विजेता कौन सा देश रहा है? तो वह रहा दोस्तों फ्रांस। नेक्स्ट है, भरतनाट्यम कहाँ का लोक नृत्य है? तो भरतनाट्यम तमिलनाडु का लोक नृत्य है। अगला प्रश्न देखते हैं, डीएनए का पूरा नाम क्या है? तो डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक अम्ल या न्यूक्लिक एसिड। तो डीऑक्सीराइबोज बोल रहा हूं, नोट कर लीजिए, डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक अम्ल या न्यूक्लिक एसिड, ये इसका पूरा नाम है डीएनए का। अगला प्रश्न है, इंग्लिश चैनल पर पार करने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन है? तो इंग्लिश चैनल पार करने वाली प्रथम भारतीय महिला आरती सोंग है। तो आरती सांग इसका सही उत्तर हो गया। दोस्तों क्वेश्चन इंग्लिश चैनल से संबंधित क्वेश्चन पहले भी पूछा गया था, पहली पारी में भी, इस पारी में भी पूछा गया है। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय मतदाता दिवस दोस्तों हर वर्ष 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस से मनाया जाता है। तो हर वर्ष दोस्तों 30 जनवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है, ये जल्दी से आप कमेंट करके बताइए। नेक्स्ट है दोस्तों, उपमहाद्वीपीय का नाम बताइए जहां से कर्क रेखा, मकर रेखा और भूमध्य रेखा से गुजरती है, उस महाद्वीप का नाम बताइए। तो उस महाद्वीप का नाम क्या है? ये अफ्रीका है उपमहाद्वीप, जिसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है पितरधुरा तकनीकी से कौन सा स्मारक बना है? तो पितरधुरा तकनीकी से आगरा का तो ताजमहल है वह बना हुआ है, तो ताजमहल इसका सही उत्तर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मौलिक अधिकार का वर्णन किस भाग में है? तो संविधान में मौलिक अधिकार का वर्णन संविधान के तीसरे भाग में मौलिक अधिकारों का वर्णन ही किया गया है, तो मौलिक अधिकार इसका तीसरा इसका राइट आंसर हो गया। तो ये थे दोस्तों सेकंड पारी में जो क्वेश्चन आए थे। अभी भी लगातार हमारे पास व्हाट्सएप पे क्वेश्चन आ रहे हैं। जैसे दोस्तों क्वेश्चन सारे क्वेश्चन आ जाएगा वो सबका कंबाइंड वीडियो बनाकर हम शाम को चैनल पर डाल देंगे, तो सारे प्रश्न भी आप एक साथ देख पाएंगे। यदि दोस्तों आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया तो सभी दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पे शेयर कर दें। तो यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो उसके पास जो बेल आइकॉन घंटे का सा बना हुआ है उस घंटे के निशान को जरूर दबा दें, जिससे हमारे आगे आने वाले सभी जो SSC की टेन प्लस टू का जो पेपर है सभी पेपर आप तक पहुंच पाए। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलते हैं अगली पारी के वीडियो के साथ।